क्या आप INSTAGRAM यूज करके INSTAGRAM पर कोई लिंक क्लिक करते हैं तो आपकी जो वेबसाइट है वो ब्राउजर में ना खुल के एक ऐसी विंडो में खुलती है जो कि ब्राउजर जैसा ही लगता है, लेकिन वो होता INSTAGRAM का हिस्सा है? क्या आप अपनी सारी सर्फिंग, अपना पासवर्ड वगैरह, स्क्रीनशॉट वगैरह वहीं पे इस्तेमाल कर लेते हो, डाल लेते हो, ले लेते हो? अगर आप ऐसा कर रहे हो तो शायद अभी आपको ऐसा नहीं करना चाहिए। एक खबर आई है जिसमें यह पता चला है कि INSTAGRAM पर जैसे ही आप कोई लिंक क्लिक करते हो तो ब्राउजर ना खुल के एक अलग विंडो खुलती है जिसमें आप वेब पेज सर्फ कर सकते हो। वो सारी चीजें Meta कंपनी यानी कि INSTAGRAM ट्रैक कर सकती है और वो ऐसी जावास्क्रिप्ट को इंजेक्ट कर रही है उस वेब ब्राउजर जैसी दिखने वाली विंडो में, जिससे आपकी हर एक्टिविटी को ट्रैक किया जा रहा है कि आप किस लिंक को क्लिक कर रहे हैं, क्या स्क्रीनशॉट ले रहे हैं, कौन सा पासवर्ड डाल रहे हैं, कौन सा यूजर नेम डाल रहे हैं, क्या चीज खरीद रहे हैं, सारी जानकारियां Meta कलेक्ट कर रहा है। इसका मतलब यह है कि अगर आप ये चीज Facebook पर भी लागू होती है, क्योंकि Meta कंपनी एक ही है, क्या पता कर रहे हो, तो इन ऐपों में Meta की जितनी भी ऐप है इनमें जब आप कोई लिंक क्लिक कर रहे हो तो वो आपके गूगल क्रोम में ना खुल के एक अलग ऐसे विंडो में खुल रहा है जो ब्राउजर जैसा दिख रहा है, उसमें आप कुछ भी कर रहे हो वो सब Facebook को पता है, सब कुछ। कौन सा ऐड क्लिक कर रहे हो, स्क्रीनशॉट कौन सा ले रहे हो, कौन सा टेक्स्ट सेलेक्ट कर रहे हो, कितना स्क्रोल कर रहे हो, स्क्रीनशॉट में क्या लिया, पासवर्ड क्या डाला, एवरीथिंग। जब ये चीज सामने आई तो हड़कंप मच गया भाई सारे यूजर्स में। और आपको पता है कि अभी एप्पल की एक नई पॉलिसी आई है आईफोन की, जिसके तहत जो भी एप्लीकेशन जो भी डेटा कलेक्ट करेगी वो यूजर से पूछेगी। इस चीज से Meta को अस्सी हजार करोड़ रुपए का नुकसान होता है सालाना। अस्सी हजार करोड़, ये कम रकम नहीं होती। इसका मतलब क्या है कि ये कंपनियां हमारे डेटा से कमा रही हैं। अस्सी हजार करोड़ रुपए बहुत होता है मेरे दोस्त। तो अब अगर आप अपनी मतलब सलामती चाहते हो अपने डेटा की, तो कभी भी INSTAGRAM का जो ब्राउजर है, INSTAGRAM का ब्राउजर मतलब एक अलग जो विंडो जैसी खुलती है वो INSTAGRAM में खुलती है, वहां पर जाकर कभी भी अपना पासवर्ड वगैरह या कुछ भी मत डालना। उस लिंक को कॉपी करके अपने क्रोम में जाके पेस्ट करना, वो एक बेटर ऑप्शन है। और अगर आप INSTAGRAM पर क्लिक करके कोई Facebook का लिंक खुल रहा है और वहीं पे लॉगिन करके शुरू हो गए तो आपको कोई नहीं बचा सकता दोस्त। फिर तो मैं क्या बोलूं, फिर फिर तो ये वीडियो का कोई पॉइंट ही नहीं बनता। INSTAGRAM ने इसके ऊपर रिप्लाई देके कहा है कि नहीं, वो तो हम बिहेवियर और इवेंट्स चेक करने के लिए ये जावास्क्रिप्ट डालते हैं, हम लोगों के डेटा वेटा को कलेक्ट नहीं करते, हम उनकी प्राइवेसी को रिस्पेक्ट करते हैं। हम ये बात जानते हैं कि मार्क ज़करबर्ग जो मार्क भैया है हमारे, वो बोलते रहते हैं हम प्राइवेसी को रिस्पेक्ट करते हैं, लेकिन जब उनको घेर के सरकारी लोग जब उनसे सवाल करते हैं तो वो पानी पीने लगते हैं, क्योंकि उनको खुद भी पता है कि डेटा के मामले में Facebook और Meta सही नहीं है।
वो पक्षपात करता है, वो डेटा कलेक्ट करता है, वो चीज़ों को मैनिपुलेट करता है। और ये जितने भी Meta में काम करने वाले, Facebook में काम करने वाले जो रिटायर्ड लोग हैं, जो निकाले गए लोग हैं, जो अंदर के लोग हैं, वो सब बता चुके हैं इस चीज़ को। तो ध्यान रखना मेरे दोस्त, इनके जो क्लिक करके लिंक में उसमें कभी भी अपनी डिटेल मत डालना, अलग से क्रोम ब्राउजर में पेस्ट करना, ठीक है, ध्यान रखना। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो उसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। Cyber सिक्योरिटी और एथिकल हैकिंग में इंटरेस्ट है तो डिस्क्रिप्शन चेक करें। टू नाइनटी नाइन रुपीज के तीन एथिकल हैकिंग कोर्सेज हैं, आसान भाषा में आपको एथिकल हैकिंग सिखा देंगे। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much. Channel को सब्सक्राइब जरूर करना एंड गुड बाय।